हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल GYAN GANGA HINDI में। और जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बिहार सरकार ने नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा देने के लिए कहा है ताकि वे राजकर्मी बन सकें। ऐसे में हम लोग सक्षमता परीक्षा से संबंधित होने वाले कुछ महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को यहाँ देखेंगे। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा। पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। चलिए बिना देर किए अब हम इसे आगे बढ़ाते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, ये पहला प्रश्न है कि इतिहास को कितने कालखंडों में बांटा गया है, यानी एक, दो, तीन या चार। तो इसका सही जवाब हो जाएगा इतिहास को जो है तीन कालखंडों में बांटा गया है, जिसे प्राचीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास कहा जाता है। तो हमारा सही जवाब हो जाएगा तीन कालखंडों में बांटा गया है। चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है कि पांडुलिपियां किस पे लिखी जाती थी, यानी पीतल पे लिखी जाती थी या केवल ताड़पत्र पे लिखी जाती थी या केवल भोजपत्र पे, और चौथा ऑप्शन है कि ताड़पत्र और भोजपत्र दोनों पर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये ताड़पत्र है और ये एक भोजपत्र है। तो इस आधार पर देखा जाए तो हमारा सही आंसर हो जाएगा चार, ताड़पत्र और भोजपत्र पर पांडुलिपियां लिखी जाती थी। पांडुलिपियां वो लिपियां हैं जो हाथ से लिखी जाती थी और बहुत पुरानी हुआ करती थी। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है कि पत्थर तथा धातु की सतहों पर उत्कीर्ण लेख को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? पत्थर लेख कहते हैं, धातु लेख कहते हैं, अभिलेख कहते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा अभिलेख कहते हैं। यानी पत्थर और धातुओं पर जो चीज़ें लिखी जाती थी उसको हम लोग अभिलेख कहते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि पुरातात्विक वस्तुओं के अध्ययन करने वाले को क्या कहते हैं? उन्हें इतिहासविद कहते हैं कि धातुविद कहते हैं कि कार्बन फोर्टीन कहते हैं या पुरातत्वविद कहते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा पुरातत्वविद। यानी जो लोग पुरानी वस्तुओं का अध्ययन करते हैं उन्हें पुरातत्वविद कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि किसने पटना के कुम्हरार नामक स्थान की खुदाई करवाई? तो यहाँ चार ऑप्शन है, doctor Snopper, John Marshall, Dayaram Sahni या इनमें से कोई नहीं।
इसका सही जवाब हो जाएगा option number A, doctor Snopper ने। इन्होंने ही पटना में कुम्हारार स्थान की खुदाई करवाई थी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि कहाँ की खुदाई से सोने के बैल के टुकड़े मिले हैं, यानी सोने के बैल के टुकड़े मिले हैं। तो पहला हमारा ऑप्शन है कुम्हारार, दूसरा है मुंगेर, तीसरा हड़प्पा और चौथा है मेसोपोटामिया। तो ये कहाँ से मिले हुए हैं? तो ये भी कुम्हारार से ही मिले हुए हैं। चलते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? पहला ऑप्शन है न्यूनोमेटिक्स, दूसरा है मुद्रा शास्त्र, तीसरा है सिस्कोलॉजी और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हमारा हो जाएगा मुद्रा शास्त्र। मुद्रा जो है वो सिक्का से संबंधित अध्ययन को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि प्राचीन वस्तुओं के समय निर्धारण के लिए किसका इस्तेमाल होता है? पहला ऑप्शन है कार्बन फोर्टीन विधि, दूसरा है रेडियो कार्बन विधि, तीसरा है संख्या पद्धति विधि और चौथा है एक और दो दोनों। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा एक और दो दोनों, यानी कार्बन फोर्टीन विधि या रेडियो कार्बन विधि के नाम से जाना जाता है और इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर चार जो है वो सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि प्राचीन काल में हमारे देश में तिथियों की गणना किससे होती थी? यानी ईस्वी से होती थी, शक संवत से होती थी, विक्रम संवत से होती थी या शक और विक्रम दोनों से होती थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा चार, यानी दो और तीन, इन दोनों से जो है हमारे पुराने समय में तिथियों की गणना की जाती थी। दसवां प्रश्न है कि भौगोलिक दृष्टि से भारत को कितने भागों में बांटा गया है? तो एक ऑप्शन है तीन भाग, दूसरा है चार, तीसरा है पाँच और चौथा है छः। तो भौगोलिक दृष्टि से जो है भारत को चार भागों में बांटा गया है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि सबसे पहले गेहूं और जौ की खेती का प्रमाण कहाँ से मिला है? यानी मेहरगढ़ से मिला है, कुलडिहवा से मिला है, बनावली से मिला है या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं हमारा जो है मेहरगढ़ से मिला हुआ है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मृतकों को दफनाकर उसके चारों ओर बड़े-बड़े पत्थर गाड़ दिए जाते थे, यानी मृतक यहाँ दफना दिया गया और उसके किनारे किनारे जो है पत्थर लंबे लंबे गाड़ दिए गए हैं। तो ये किस काल की विशेषता है? पहला है पूरा पाषाण काल, दूसरा है महापाषाण काल, तीसरा है नौ पाषाण काल, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा महापाषाण काल। महापाषाण काल में इस तरह से किया जाता था।
चलते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि सबसे पहले धान कहाँ उपजाया गया? तो सबसे पहले धान जो है कोल्डिहवा में उपजाया गया, तो इसका सही जवाब हो जाएगा दो। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि गंगा नदी के दक्षिणी क्षेत्र को क्या कहा जाता था? अवंती, मत्स्य, मगध और लिच्छवी। तो जैसा कि तस्वीर में आप देख सकते हैं मगध, तो इसका सही जवाब हो जाएगा तीन, मगध कहा जाता था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, इंडिया शब्द जो इंडस से निकला है उसे संस्कृत में क्या कहा जाता था? हिंदू कहा जाता था, सिंधु कहा जाता था या भारत कहा जाता था? तो इसे संस्कृत में जो है सिंधु कहा जाता था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत देश का नाम किस मानव समूह के नाम पर रखा गया? यानी भरत के नाम पर रखा गया, दशरथ के नाम पे, सीता के नाम पे या इनमें से कोई नहीं? तो ये भरत जो थे उन्हीं के नाम पर रखा गया था भारत। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि उत्तर भारत को दक्षिण भारत से कौन सा पर्वत अलग करता है? यानी अरावली पर्वत करता है, हिमालय पर्वत करता है, खैबर दर्रा करता है या विंध्य पर्वत करता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा विंध्य पर्वत। विंध्य पर्वत जो है उत्तर और दक्षिण भारत को अलग करता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि आधुनिक काल का आरंभ कब से माना जाता है? पहला ऑप्शन है पंद्रहवीं शताब्दी, दूसरा है सत्रहवीं शताब्दी, तीसरा है अठारहवीं और चौथा है बीसवीं शताब्दी। तो आधुनिक काल का जो शुरुआत है वो अठारहवीं शताब्दी से माना जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि खुदा बख्श लाइब्रेरी कहाँ है? तो खुदा बख्श लाइब्रेरी जो है वो पटना में स्थित है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए, पटना। अंतिम प्रश्न की ओर चलते हैं। अंतिम प्रश्न है, इतिहास के जनक कौन है? जॉन के है, हेरोडोटस है, चार्ल्स बेबेज है या इरेटोस्थनीज है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हेरोडोटस, यानी इतिहास के जो पिता है वो हेरोडोटस है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप पढ़ते रहे, सीखते रहे, देखते रहे। धन्यवाद।